Hello guys, welcome to our YouTube channel Traidev. This is Upasana Singh और अभी तक हमने ऑपरेटर्स के चैप्टर में arithmetic, assignment, relational, logical cover कर लिया था और आज हम पढ़ेंगे
ternary operator के बारे में। सो गाइस, लॉजिकल ऑपरेटर को समझते हुए हमने ये प्रोग्राम सॉल्व किया था और हम सेम प्रोग्राम को ternary operator का यूज़ करके भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं वो कैसे होगा। तो जैसा कि हमने देखा, हमने यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर एक कंडीशन लिखी है कि क्या ए ग्रेटर देन बी है, और अगर नहीं है तो ए की जगह हमारी ट्रू कंडीशन प्रिंट होगी और नहीं तो बी की जगह हमारी फॉल्स कंडीशन प्रिंट होगी। मगर ये जो हमारा स्टेटमेंट है ए ग्रेटर देन बी, तो ए की वैल्यू 41 है और बी की वैल्यू 45 है, एंड इसीलिए ये फॉल्स होने के बाद यहाँ पे इसने बी की वैल्यू प्रिंट कर दी है 45। सो आई होप आपको ternary operator समझ में आया होगा।
बाकी के ऑपरेटर्स जैसे कि bitwise operator, shift operator, unary operator, इन सब का यूज़ हम आगे देखेंगे नीड के हिसाब से।
वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कोई भी डाउट हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइडेड है। एंड ज्वाइन बटन पर क्लिक करके हमारी ज्वाइन कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.